तुम समझते क्या हो यहां पर मैं कोई नौकराणी नहीं हुगु मैंने कब कहा कि तुम नौकराणी हो मैंने कहा क्या लेकिन भे Ahora तो तुम ऐसे करते हो ला जैसे कि मैं आपर तुम्हारी नौकराणी बैखी उँ jesteśmy यहर मैंने सिर्फ इत्रा ही चोंका कि भईया, मेरी shirt प्रेस नहीं है, यह ऐसे तो कोई बात नहीं हो तो जिसके तुमने बात का बतंगड बना दिया मैं कोई ज्यादूगर नहीं बैठी कि तुमने सारे बोला कि यह काम कर दो वो काम कर दो और सारे काम हो जाएंगे मैंने कब करके तुम जादूगर हूँ, मैंने ऐसा कहा बोलने की जरूट नहीं होती है न तुम्हारी हरकते बता देती है अनु ये कर दो, अनु वो कर दो, मेरा खाना बना क्या, मेरे कपडे हुए क्या अरे मैं कोई रोबोट नहीं हूँ ऐसा है मेरा दिमाग खराब करने के जरूट नहीं, मुझे अभी ओफिस जाना है, ठीक है, शांती से ओफिस जाना चाता हूँ हाँ, तुम शांती से ओफिस जाओ, घर का महौल अशांत करके तुम शांती से ओफिस जाओ, और मेरा बूट कैसा भी रहा अरे तू पागल वागल हो ये क्या, तब से बोले जारी, बोले जारी, तरह को समझ में नी आरा, मुझे ऑफिस जाना शांती से जाना चाता हूँ, चुपन ही हो सकती तू ऐसे चढ़के आरे हो ना मेरे उपड़ तू, मारोगे, मारो ना, मारो मुझे तू मिरको ना बेफ़ुजूल प्रभो करने की कोशिश मत कर, मेरा हाथ उड़ जाएगा तुछ पर ना हाथ क्यो उड़ जाएगा, तुमारा हाथ तोटी जया, बारो गुझे, बारो गुझे, बारो मम्मी बेटा बेटा, क्या हुआ है, हाँ मम्मी मुझे याद नी रहना है, मैं अभी आ रहे हूँ अरे बेटा, पर हुआ क्या है, कम से कम एक बार हमको बताओ तो सही तुम बस बात दुआ मम्मी, हम नी रह सकती बाई आपर क्या हुआ इसने हाथ उठाया मुझे किसने? राहू ले बेटा, तुम एक काम करो, तुम सीधे अपना समान बंदो और चुप-चाप घर चलिया हो तुमको एक मिनट भी वहा रुखने की कोई जरूरत ने, ये सुन रही हो ना तुम अरे हुआ क्या, मुझे बताओगे जरा दामाजी ने हमारी बेटी के उपर हाथ उठाया कलको तुम वो मेरी बेटी को जान से मार डालेगा एक मिनट रुखो यर, तुम मुझे फोन दो जरा हाँ बेटा, क्या हुआ राहूल ने हाथ उठाया मुझपर, बापा हाथ उठाया मतलब मारा है आजाओ लेकिन दुबारा जाओगी तो नहीं नहीं हाँ तो बिटा आजाओ तुम्हारा तलाक करवा देते हैं उससे लेकिन तुम शौर हो ना कि दुबारा जिससे शादी होगी वह तुम पर गुसा नहीं करेगा और तुम उससे गुसा नहीं करोगी तुम दोनों के बीच मे और हम बैठ कर सुल जाते हैं जगले किसके बीच में नहीं होते तुम्हारे तुम्हारे भाई के बीच में भी हुए है तुम्हारे और मेरे बीच में भी हुए है तुम्हारे और तुम्हारी मा के बीच में भी हुए है कई बार तुम्हारी मान ने तुम पर हाथ भी उठाया है, और कई बार ना सिर्फ हाथ उठाया है, बलकि मारा भी है, कै तब भी तुम घर छोड़कर चली गई थी, बोलो, तो फिर अब क्यूं वो घर छोड़कर आना चाहती हो, भई उस घर को भी वैसे ही अपना मानो, जैसे तुम इस घर को अपना मानती थी, जैसे तुम हमें अपना मानती थी, ठीक है, शाम को जब वो आएगा, तो उससे प्यार से बात करना, जैसे हम से करती थी, लडने के बाद, ठीक है, क्या हो, फोन काट दिया लगता है, हाँ, तो ऐसे कौन बोलता है अपनी बेटी को, अरे बही, आज हम जिन्दा हैं, तो वो लड़के आ जाएगी हाँ, पर जब जिन्दा नहीं रहेंगे, तो फिर कहा जाएगी, मैं नहीं चाहता, कि ऐसे ही वो पने हालातों से भागती रहे, याद है, बच्मन में एक बर जब वो गिर गई थी, रू रही थी, और जब मैं उसको उठाने जा रहा था, तो तुमने क्या कहा था? यही कहा था कि उठाना मत उसको, अगर आज तुमने उठा दिया उसे, तो वो हर बार गिरने के बाद रोएगी, और यह इंतजार करेगी कि कब तुम आकर उसे उठाऊगे, फिर क्या हुआ था? फिर क्या हुआ था? फिर थो जो तुमने उसके बच्चपने में किया, आज वही मैं कर रहा हूँ. आज जल्दी आ गया ओफिस से? हाँ, एक्शुली ओफिस में कोई बहुत साथा काम था नहीं, तो इसलिए. पानी लेकर रहा हूँ? ने, ने, कोई बात नहीं. सुरी, मैं सुबे थोड़ा जादा ही हाइपर हो गया था. सुरी, मैं भी गुस्से में कुछ जादा ही बोल गी थी. एक्शुली, मुझे समझना चाहिए कि तुम दिन बर इतना काम करती हो, तो… मुझे भी समझना चाहिए कि तुम भी बाहर रहते हो, इतनी सारी परेशानियां होती होंगी. आगे से तुम कुछ शिकायत का मौका नहीं दूँगा. तुम कहां शिकायत का मौका देते हो? मैं ही कभी-कभी ओवर्याइट कर देती हूँ, नहीं करना चाहिए मुझे. चलो इसी बहाने कम से कम तुम को यह पता तो चला कि गल्ती किसकी तरफ से होती है? मार अभी खाओगे कि खाना खाने के बाद खाओगे? खाना खाने के बाद ही खालूंगा. बैसे बिनना प्रेस की शिट अच्छी लग रही है तुमारे पर. थैंक्यू, थैंक्यू. हाँ मम्मी. हाँ बिटा, दामाजी आगे क्या? मम्मी जी नमस्ते. खुश रो बिटा, खुश रो. बिटा, सब नॉर्मल है ना? हाँ, सब अच्छा है मम्मी. हाँ. अच्छा, ठीके मम्मी, मैं अभी रखती हूँ. वो अभी अभी ये ओफिस से आया ना, तो इनके लिए थोड़ा चाय बना देती हूँ. क्या हुआ? कुश नहीं कह रही थी कि अभी अभी ओफिस से आया और इनने चाय पिलाती हूँ. देखा, देखा, जरा से गुस्से में अगर पानी ना डाला जाये, तो घर बरबाद होते देर नहीं लगती है। अरे, पती-पतनी के बीच में तो वैसे भी नहीं पढ़ना चाहिए। जहां आप बीच में पढ़े, बस वही से दूरिया बढ़ी। अरे, आजकल के जो माबाब है ना, इनका बड़ा योगदान रहता है, बच्चों के तलाक में, पती-पतनी है। लड़ेंगे नहीं, तो समझेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो ये नहीं समझेंगे की। जिन्दगी में एड़ेस्ट करना कितना जरूरी होता है, घर के अंदर भी और घर के बाहर भी, वही तुम्हारी पुरानी बात हैं ना, मेरी इनहीं पुरानी बातों के वज़े से हम आज भी जात हैं।